Assalamu alaikum everyone. I am your instructor and by profession I am a psychologist. So start करते हैं। हम स्टार्ट में इस कोर्स के सबसे पहले देखते हैं कि टेबल ऑफ कंटेंट्स कौन कौन से होंगे। तो मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ टेबल ऑफ कंटेंट्स को। सबसे पहले हम देखेंगे कि what is stress, stress क्या होता है, इसके साइंस एंड सिम्टम्स देखेंगे। उसके बाद फिर हम देखेंगे कि टाइप्स ऑफ स्ट्रेसर्स कितने टाइप के होते हैं, Stress बॉडी के कौन कौन से पार्ट्स को इफ़ेक्ट करता है, फैक्टर्स देखेंगे Stress के। उसके बाद नंबर सिक्स पे हम देखेंगे कि Stress Management प्लान किस तरह से करते हैं। सेवन नंबर पे हम देखेंगे कि हम किस तरीके से Stress को स्टॉप कर सकते हैं और ख़ुद को किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाता है या फिर प्रोटेक्ट किया जा सकता है Stress से। उसके बाद हम Stress Management की टेक्निक्स एंड स्ट्रेटजीज़ को अच्छे तरीके से देखेंगे कि कौन कौन सी टेक्निक्स और स्ट्रेटजीज़ हैं। नेक्स्ट फिर हम देखेंगे कि मैनेजमेंट, वर्क प्लेस Stress की मैनेजमेंट किस तरह से हो सकती है, वर्क प्लेस Stress को किस तरीके से बेहतर किया जा सकता है। तो स्टार्ट करते हैं। What is stress? क्या होता है Stress? आजकल ये लफ्ज़ बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है, अक्सर ही सुनाई देता है कि मैं बहुत ज़्यादा Stress में हूँ, बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल कंडीशन है। आपको भी अक्सर फील होता होगा कि मैं बहुत ज़्यादा Stress में हूँ। तो क्या होता है Stress? Stress कोई भी दबाव है, तनाव है, कोई भी एक ऐसी सिचुएशन है, कोई भी एक ऐसा इवेंट है जो आपको प्रेशर में मुब्तला कर देता है। कोई भी ऐसा स्टिमुलस है जो आपके ऊपर नेगेटिव इफ़ेक्ट कर देता है, या फिर कोई भी ऐसा इवेंट, कोई भी ऐसा सिचुएशन जिसके बारे में आपको समझ नहीं आ रही होती या फिर जो आपको उलझा के रख देता है, उसको Stress कहते हैं। कोई भी ऐसा इवेंट या फिर सिचुएशन जिसमें चेंज आया है और आपको उस चेंज के नतीजे में आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहे हैं, आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आ रहा है, आप नर्वस बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं, आपको फ़िज़िकली या इमोशनली टेंशन फील हो रही है, उसको Stress कहते हैं या फिर उसको Stress कहेंगे।
सिंपल लफ्ज़ों में एक ऐसी सिचुएशन का आ जाना जो आपको समझ नहीं आ रही, जो आपको उलझा के रख देती है, उसको हम Stress कहते हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं कि साइंस और सिम्टम्स जो हैं Stress की वो कौन कौन सी हैं। इसमें हम तीन तरह के साइंस और सिम्टम्स देखेंगे। फ़िज़िकली क्या साइंस सिम्टम्स होते हैं, इमोशनली क्या होते हैं और बिहेवियरली कौन कौन से साइंस और सिम्टम्स होते हैं हम देखेंगे। सबसे पहले अगर बात की जाए फ़िज़िकल सिम्टम्स की, तो Stress में ये होता है कि या तो नींद जो है वो बहुत ज़्यादा सोने लग जाता है इंसान, या फिर Stress की हालत में नींद बिल्कुल गायब हो जाती है। इसी तरह से वेट का भी यही हाल है, या तो वेट बहुत ज़्यादा गेन होना शुरू हो जाता है या फिर बहुत ज़्यादा कम होना शुरू हो जाता है। थोड़ा बहुत चेंज अगर आए वो तो इतना इशू नहीं है, लेकिन आम तौर पे देखा गया है कि Stress की हालत में लोगों का पाँच पाँच के जी जो वेट है या तो गेन हो जाता है या फिर वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। अक्सर Stress में स्टमक पेन रहता है, इरिटेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, टीथ ग्राइंडिंग बहुत ज़्यादा है और सर दर्द बहुत ज़्यादा रहता है। Stress में ज़्यादा कंसंट्रेटिंग इश्यूज़ आ जाते हैं, कंसंट्रेट नहीं कर पाते किसी बात के ऊपर। अक्सर बहुत ज़्यादा पसीना फील होता है हाथों में, पाँव में, आपको थोड़ा जलन महसूस होती है, दिल का घबराना, सोशल आइसोलेशन, बिल्कुल सोशली आपकी जो लाइफ है वो डिस्टर्ब होती है, फटीग बहुत ज़्यादा आपको फील हो रही होती है, नॉइज़िया बहुत ज़्यादा होता है, जी मतलाता है, जैसे वॉमिट फील हो रही है, इस तरह की सिम्टम्स जो हैं ये फिज़िकली सिम्टम्स जो शो होती हैं Stress में कॉमनली वो ये हैं। इसके साथ साथ देखा गया है कि सेल्फ़ इस्टीम जो है उसके ऊपर बहुत फ़र्क पड़ता है। सेल्फ़ एस्टीम बहुत ज़्यादा लो हो जाती है, कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा लो हो जाता है Stress में। इमोशनल सिम्टम्स में anxiety बहुत ज़्यादा फील होगी, इरिटेबिलिटी बहुत ज़्यादा होगी, एंशियस फील करेंगे बहुत ज़्यादा, सैडनेस होगी, depression फील होगा और इसके साथ साथ पैनिक अटैक्स होंगे। पैनिक अटैक्स अक्सर इतने शदीद होते हैं कि इंसान उसको कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा होता। इसके अलावा Stress में अनहेल्दी बिहेवियर्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं।
जैसे कि या तो फिर अगर बहुत ज़्यादा वो खा रहा है तो उसके खाने की रूटीन जो है वो डिस्टर्ब हो रही है, स्लीपिंग पैटर्न्स जो है वो डिस्टर्ब हो रहे हैं, वो इंसान स्मोकिंग बहुत ज़्यादा करना शुरू कर रहा है या फिर ओवर ईटिंग कर रहा है। इसके साथ साथ वो बहुत ज़्यादा सेल्फ़ इस्टीम उसकी लो हो रही है, वो इन्फीरियरिटी की फीलिंग्स में जा रहा है। तो इस तरह के जो बिहेवियर्स हैं उसके अंदर वो देखने को मिलेंगे। बात बात पे चिड़चिड़ापन आ रहा है, गुस्सा आ रहा है बहुत ज़्यादा। अगर कोई भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन आई है और हमें Stress हुआ है, वो कुछ अरसे के लिए रही है सिचुएशन, उसके बाद सिचुएशन रिमूव हो गई है, हमारा Stress ख़त्म हो गया है, तो वो एक्यूट Stress होगा। वो वक्ती तौर पे Stress आया है स्ट्रेसर की वजह से और वो रिमूव हो गया है, सिचुएशन नॉर्मल हो गई है, तो हम उसको एक्यूट Stress कहेंगे। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि वो Stress जो है वो बढ़ता ही चला जाता है, तो वो क्रॉनिक Stress की तरफ मूव कर जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सबब बनता है। तो आज का पार्ट यहीं पे ख़त्म करते हैं। हमने आज देखा है Stress क्या होता है, इसके साइंस एंड सिम्टम्स को। नेक्स्ट हम देखेंगे कि टाइप्स ऑफ स्ट्रेसर्स क्या हैं और कौन-कौन से बॉडी एरियाज जो हैं वो इफ़ेक्ट होते हैं Stress की वजह से।